आतंकी संगटन हमास के हमले के बाद इसराइल बोखला गया है और उसके दरजनों लड़ाको विमानों ने हमास के ठिकानों पर बंबारी शुरू कर दी है इस्राइली वाई सेना के मुताबिक इस्राइली वाई सेना के दरजनों लड़ा को विमान अब गाजा पटी में कई इस्थानों पर आतंगवादी संगठन हमास के ठिकानों पर हमला कर रहे हैं इससे पहले शनीवार को हमास के अतंकियों ने इसराइल के कई शहरों पर रॉकेट से हमला किया है। जिसमें एक महिला सहित पांच लोगों की मोत हो गई है और करीब पंद्रा लोग खायल हो गए है। इसराइल की बचाव सेवा की और से जानकारी दी गई है कि जिस महिला की हत्या की गई वो 60 वर्ष की थी। साथी दो लोगों की हलत गंबिर बनी हुई है। बागी की तबाउ का अवरों के बने रही है। राजणावा नभी के साथ ताने बाद।